नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में बहुत अच्छे से होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ की भूगोल की पाठ्य पुस्तक संसाधन एवं विकास का अध्याय खनिज और शक्ति संसाधन पढ़ेंगे। प्रिय बच्चों, इस अध्याय में हम जानेंगे कि खनिज क्या होता है और पृथ्वी से हम खनिज को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, आप जो घरों में नमक प्रयोग करते हैं वह खनिज है। पेंसिल जिससे आप लिखते हैं उसके अंदर जो सिक्का होता है जिससे लिखा जाता है वह ग्रेफाइट होता है, वह भी खनिज होता है। तो आइए पढ़ते हैं ये रुचिकर अध्याय जिसका नाम है खनिज और शक्ति संसाधन। तो प्रिय बच्चों, आइए सबसे पहले समझते हैं कि आखिर खनिज क्या है। बच्चों, क्या आपने नानवाई को कभी बिस्कुट बनाते देखा है? उसमें आटा, दूध, चीनी और कभी-कभी अंडे को मिलाया जाता है। जब आप पके हुए बिस्कुट खाते हैं तो क्या आप इन अवयवों को इसमें अलग-अलग रूप से देख पाते हैं? जिस तरीके से बिस्कुट में कई वस्तुएं मिली होती हैं लेकिन वो आप देख नहीं पाते, ठीक उसी प्रकार इस पृथ्वी पर चट्टानों में कई पदार्थ मिले होते हैं जो खनिज कहलाते हैं। ये खनिज पृथ्वी की चट्टान परपटी पर सभी जगह फैले हुए हैं। प्यारे बच्चों, प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाले पदार्थ जिनका निश्चित रासायनिक संघटन होता है वह खनिज है। खनिज सभी स्थानों पर समान रूप से वितरित नहीं है। वे किसी विशेष क्षेत्र या शैल समूहों में संकेंद्रित होते हैं। कुछ खनिज ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जो आसानी से अभिगम्य नहीं हैं, जैसे आर्कटिक महासागर, संस्तर और अंटार्कटिका। प्यारे बच्चों, खनिज विभिन्न प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में अलग-अलग दशाओं में निर्मित होते हैं।
वे बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होते हैं। वे अपने भौतिक गुणों जैसे रंग, घनत्व, कठोरता और रासायनिक गुणों यथा विलेयता के आधार पर पहचाने जाते हैं। प्रिय बच्चों, क्या आप जानते हैं कि शैल क्या है? शैल खनिज अवयवों के अनिश्चित
संगठन वाले।
एक से अधिक खनिजों का एक समूहन है। शैल जिनसे खनिजों का खनन किया जाता है, कहे जाते हैं।
अयस्क।
यद्यपि 2800 से अधिक खनिजों की पहचान की गई है, जिनमें से केवल 100 अयस्क खनिज समझे जाते हैं। आइए अब बात करते हैं खनिजों के प्रकार की। पृथ्वी पर 2800 से अधिक विभिन्न खनिज हैं। संरचना के आधार पर खनिजों को मुख्यतः धात्विक और अधात्विक खनिजों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। धात्विक खनिज क्या होते हैं? धात्विक खनिजों में धातु कच्चे रूप में होती है। धातुएं कठोर पदार्थ हैं जो ऊष्मा और विद्युत को सुचालित करती हैं। इनमें द्युति या चमक की विशेषता होती है। लौह अयस्क, बॉक्साइट, मैग्नीज अयस्क इनके कुछ उदाहरण हैं। धात्विक खनिज लोह और अलोह हो सकते हैं। लोह खनिज जैसे लोह अयस्क, मैग्नीज और क्रोमाइट में लोहा होता है, इसीलिए इन्हें लोह अयस्क कहते हैं। अलोह खनिज में लोहा नहीं होता, किंतु कुछ अन्य धातु जैसे सोना, चांदी, तांबा या सीसा हो सकती है। अब बात करते हैं अधात्विक खनिजों की। अधात्विक खनिजों में धातुएं नहीं होती हैं। चूना पत्थर, अभ्रक और जिप्सम इन खनिजों के कुछ उदाहरण हैं। खनिज ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम भी अधात्विक खनिज हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि खनिजों को पृथ्वी से कैसे निकाला जाता है। प्रिय बच्चों, खनिजों को खनन, प्रभेदन या आखनन द्वारा निष्कर्षित किया जा सकता है।
पृथ्वी की सतह के अंदर दबी शैलों से खनिजों को बाहर निकालने की प्रक्रिया खनन कहलाती है। खनिज जो कम गहराई में स्थित हैं, वे पृष्ठीय स्तर को हटाकर निकाले जाते हैं, जिन्हें विवृत खनन कहते हैं। गहन भेदन, जिन्हें कूपक कहते हैं, अधिक गहराई में स्थित खनिज निक्षेपों तक पहुँचने के लिए बनाए जाते हैं। इन्हें कूपकी खनन कहते हैं। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस धरातल के बहुत नीचे पाए जाते हैं। उन्हें बाहर निकालने के लिए गहरे कुओं की खुदाई की जाती है। इसे प्रभेदन कहते हैं। सतह के निकट स्थित खनिजों को जिस प्रक्रिया द्वारा आसानी से खोदकर निकाला जाता है, उसे आखनन कहते हैं। प्रिय बच्चों, आइए अब समझते हैं कि खनिजों का वितरण पृथ्वी पर किस तरह से है। खनिज विभिन्न प्रकार की शैलों में पाए जाते हैं। कुछ आग्नेय शैलों में पाए जाते हैं, कुछ कायांतरित शैलों में पाए जाते हैं, जबकि अन्य अवसादी शैलों में पाए जाते हैं। धात्विक खनिज आग्नेय और कायांतरित शैल समूहों जिनसे विशाल पठारों का निर्माण होता है, में पाए जाते हैं। अगर विश्व में महाद्वीपों को देखें, अलग-अलग जो हमारे महाद्वीप हैं, अगर उनको देखें तो प्रिय बच्चों, हमारा जो सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया, उसके पास विशाल लौह अयस्क निक्षेप हैं। यह महाद्वीप विश्व को आधे से अधिक टिन उत्पादन करता है। एशिया में मैग्नीज, बॉक्साइट, निकेल, जस्ता तथा तांबा भी निक्षेपित किया जाता है। अगर बात यूरोप की करें तो यूरोप विश्व में लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र है। रूस, यूक्रेन, स्वीडन और फ्रांस लौह अयस्क के विशाल निक्षेप वाले देश हैं। उत्तर अमेरिका में खनिज तीन भागों में हैं। ग्रेट लेक के उत्तर में कनाडियन शील्ड प्रदेश, एपलेशियन प्रदेश और पश्चिम की पर्वत श्रृंखलाएं, जहां से लौह अयस्क, निकेल, सोना, यूरेनियम और तांबे का खनन किया जाता है।
दक्षिण अमेरिका में ब्राजील विश्व में उच्च कोटि के लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक है। चिली और पेरू तांबे का अग्रणी उत्पादक है। ब्राजील और बोलीविया विश्व में टिन के सबसे बड़े उत्पादक क्षेत्रों में माना जाता है। प्रिय बच्चों, अब बात करते हैं अफ्रीका की। अफ्रीका खनिज संसाधनों में सबसे धनी है। यहाँ हीरा, सोना और प्लेटिनम का विश्व में सबसे अधिक उत्पादन होता है। दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जायरी विश्व में सोने का एक बड़ा भाग उत्पादित करते हैं। ऑस्ट्रेलिया विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। यह सोना, हीरा, लौह अयस्क, टिन और निकेल का अग्रणी उत्पादक है। अंटार्कटिका की अगर बात की जाए तो अंटार्कटिका में ट्रांस अंटार्कटिक पर्वत में कोयले और पूर्वी अंटार्कटिका के प्रिंस चार्ल्स पर्वत के निकट लोहे के महत्वपूर्ण मात्रा में निक्षेपों का पूर्वानुमान किया गया है। लौह अयस्क, सोना, चांदी और तेल भी वाणिज्यिक मात्रा में उपलब्ध है। प्यारे बच्चों, तो आपने देखा कि विश्व में किन-किन भागों में कौन-कौन से खनिज बहुतायत पाए जाते हैं। आइए अब बात करते हैं खनिज के उपयोग की। प्यारे बच्चों, खनिज का उपयोग कहाँ-कहाँ होता है? खनिज का उपयोग कई उद्योगों में होता है। रत्नों के लिए प्रयोग किए जाने वाले खनिज प्राय कठोर होते हैं। इन्हें आभूषण बनाने के लिए विभिन्न शैलियों में जड़ा जाता है। आपने देखा सोने में लोग किस तरह से हीरे को जड़ देते हैं और चांदी में किस तरीके से पन्ना या अन्य रत्न जो हैं वो जड़े जाते हैं। और जो खनिज आभूषणों के लिए प्रयोग किए जाते हैं, ये प्राय कठोर प्रवृत्ति के होते हैं। तांबा एक अन्य धातु है जिसका उपयोग सिक्के से लेकर पाइप तक प्रत्येक वस्तु में किया जाता है। कंप्यूटर उद्योग की अगर बात करें तो इसमें प्रयुक्त होने वाला सिलिकॉन क्वार्ट्ज से प्राप्त होता है। एल्यूमीनियम, जिसे उसके अयस्क बॉक्साइट से प्राप्त किया जाता है, का उपयोग ऑटोमोबाइल और हवाई जहाज, बोतलबंदी उद्योग, भवन निर्माण और रसोई के बर्तन तक बनाने के लिए किया जाता है।
प्यारे बच्चों, अब बात सोचने वाली है कि जब हम खनिजों का इतना उपयोग करते हैं तो इनको संरक्षित कैसे किया जाए, अर्थात आने वाली पीढ़ियों के लिए इन्हें कैसे सहेज कर रखा जा सकता है। प्यारे बच्चों, खनिजों का संरक्षण कैसे हो? खनिज अनवीकरणीय संसाधन है। खनिजों के निर्माण और संचयन में हजारों वर्ष लगते हैं। मानवीय उपभोग की दर की तुलना में निर्माण की दर बहुत धीमी है, अर्थात खनन की प्रक्रिया में बर्बादी को घटाना आवश्यक है। धातुओं का पुनर्चक्रण एक अन्य तरीका है जिससे खनिज संसाधनों को संरक्षित किया जा सकता है। सामने जो चित्र दिया गया है इसके बारे में देखिए। इसमें खनिज को पुनर्चक्रण, पुनः प्रयोग और कम प्रयोग करके संरक्षित करने की सलाह दी गई है। आइए अब बात करते हैं अध्याय के दूसरे उपविषय की, जो है शक्ति संसाधन। शक्ति संसाधन क्या होते हैं? प्यारे बच्चों, शक्ति अथवा ऊर्जा हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमें उद्योग, कृषि, परिवहन, संचार और प्रतिरक्षा के लिए भी शक्ति की आवश्यकता होती है। ऊर्जा संसाधनों को विस्तृत रूप से परंपरागत और गैर परंपरागत संसाधनों में वर्गीकृत किया गया है। परंपरागत स्रोत की अगर बात करें तो ऊर्जा के परंपरागत स्रोत वे हैं जो लंबे समय से सामान्य उपयोग में लाए जा रहे हैं। ईंधन और जीवाश्मी ईंधन परंपरागत ऊर्जा के दो मुख्य स्रोत हैं। ईंधन की अगर बात करें तो इसका उपयोग खाना पकाने और ऊष्मा प्राप्त करने के लिए व्यापक रूप में होता है। हमारे देश में ग्रामीणों द्वारा उपयोग की गई 50% से अधिक ऊर्जा ईंधन से प्राप्त होती है। प्यारे बच्चों, ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों की अगर बात की जाए तो इन स्रोतों से क्या लाभ हैं और क्या हानियाँ, आइए इन्हें समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं घरों में, यानी ग्रामीण क्षेत्र में घरों में प्रयोग होने वाले ईंधन की।
अगर इनके लाभ के बारे में बात की जाए तो ये सुप्राप्य हैं, बहुसंख्यक लोगों को ऊर्जा प्रदान करते हैं। अगर इसकी हानि की बात की जाए तो संग्रहण में अधिक समय लगता है। ये प्रदूषण फैलाने वाले होते हैं। हरित गृह प्रभाव में वृद्धि करता है। प्रिय बच्चों, अब बात करते हैं कोयले की। यह बहुतायत में पाया जाने वाला जीवाश्मी ईंधन है। इसका उपयोग घरेलू ईंधन उद्योगों जैसे लोहा और इस्पात बनाने के लिए किया जाता है। कोयले से प्राप्त विद्युत को तापीय ऊर्जा कहा जाता है। कोयला जिसको हम आज उपयोग कर रहे हैं, वह लाखों वर्ष पूर्व विशाल फर्न और दलदल के पृथ्वी की परतों में दबने से बना। इसलिए कोयला अंतर्हित धूप के रूप में भी जाना जाता है। विश्व में कोयला उत्पादन करने वाले देशों में चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी और भारत हैं। भारत में कोयला उत्पादन क्षेत्रों में रानीगंज, पश्चिम बंगाल में झरिया और धनबाद और बोकारो शामिल हैं। प्यारे बच्चों, अब बात करते हैं पेट्रोलियम की। पेट्रोलियम शब्द लैटिन भाषा के पेट्रा अर्थात शैल और ओलियम अर्थात तेल से लिया गया है, इसलिए पेट्रोलियम का अर्थ शैल तेल भी है। पेट्रोल जिससे आपकी कार चलती है और तेल जो आपकी साइकिल को चरमराने से रोकता है, दोनों की शुरुआत गाढ़े काले द्रव से होती है जिसे पेट्रोलियम कहते हैं। यह शैलों की परतों के मध्य पाया जाता है। इसका बेधन अपतटीय या तटीय क्षेत्रों में स्थित तेल क्षेत्रों से किया जाता है। पेट्रोलियम और इससे बने उत्पादों को काला सोना भी कहा जाता है। भारत में पेट्रोलियम के मुख्य उत्पादन क्षेत्रों में असम में डिगबोई, मुंबई में बॉम्बे हाई और कृष्णा और गोदावरी नदियों के डेल्टा हैं। प्रिय बच्चों, अब हम पढ़ेंगे प्राकृतिक गैस के बारे में। प्राकृतिक गैस जिसे सीएनजी भी कहा जाता है, जिसका हिंदी अर्थ है संपीड़ित प्राकृतिक गैस।
प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम निक्षेपों के साथ पाई जाती है और तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। इसका प्रयोग घरेलू एवं वाणिज्यिक ईंधनों के रूप में किया जाता है। रूस, नॉर्वे, यूके और नीदरलैंड प्राकृतिक गैस के मुख्य उत्पादक क्षेत्र हैं। भारत में जैसलमेर, कृष्णा गोदावरी का डेल्टा, त्रिपुरा और मुंबई के कुछ अपतटीय क्षेत्र ऐसे हैं जहां से प्राकृतिक गैस उपलब्ध होती है। विश्व के बहुत कम देशों के पास प्राकृतिक गैस के भंडार हैं। अगर हम जल विद्युत की बात करें तो जल विद्युत बांधों में वर्षा जल अथवा नदी जल ऊंचाई से गिराने के लिए संग्रहित किया जाता है। बांध के अंदर से पाइप के द्वारा बहता हुआ जल बांध के नीचे स्थित टरबाइन के ऊपर गिरता है। घूमते हुए ब्लेड जनरेटर को विद्युत के लिए घुमाते हैं और यह विद्युत जल विद्युत कहलाती है। विद्युत उत्पन्न करने के बाद जो जल बहता है, उसे विभिन्न कृषि क्रियाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। कुछ स्थानों पर इसमें मत्स्य पालन भी किया जाता है। भाखड़ा नंगल डैम में इसी तरह से पानी से बिजली उत्पन्न की जाती है और जो बाद में पानी बच जाता है, उसे इकट्ठा करके उसमें या तो मत्स्य पालन किया जाता है या आसपास के इलाकों में यह पानी कृषि क्रियाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। भारत में ऐसी अनेक परियोजनाएं हैं, जैसे भाखड़ा नंगल, गांधी सागर, नागार्जुन सागर और दामोदर नदी घाटी परियोजनाएं। प्रिय बच्चों, यहाँ मैं आपको बता दूं कि विश्व का पहला जल विद्युत उत्पन्न करने वाला देश नॉर्वे था। प्यारे बच्चों, चित्र में आप जल विद्युत का जो उत्पादन है वह देख सकते हैं कि किस तरह से हो रहा है। आइए अब बात करते हैं ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों की। जीवाश्मी ईंधनों के बढ़ते उपयोग से ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत का अभाव उत्पन्न हो रहा है। ऐसा अनुमान किया जाता है कि यदि वर्तमान दर से इनका उपभोग लगातार होता रहा तो इन ईंधनों के भंडार समाप्त हो जाएंगे।
इसलिए गैर परंपरागत स्रोत जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा जो कि नवीकरणीय हैं, के उपयोग की आवश्यकता पर बल दिया जाता है। आइए सबसे पहले बात करते हैं सौर ऊर्जा की। सूर्य की ऊष्मा और प्रकाश ऊर्जा हमारे द्वारा प्रतिदिन अनुभव की जाती है। सूर्य से प्राप्त सौर ऊर्जा सौर सेलों में विद्युत उत्पन्न करने के लिए प्रयोग की जाती है। इनमें से कई सेलों को सौर पैनलों से तापन व प्रकाश के लिए शक्ति उत्पन्न करने के लिए जोड़ा जाता है। धूप की प्रचुरता वाले उष्णकटिबंधीय देशों में सौर ऊर्जा के उपयोग की प्रौद्योगिकी बहुत लाभदायक है। सौर ऊर्जा का उपयोग सौर तापक, सौर कुकर और यातायात के संकेतक अर्थात जो हमारी ट्रैफिक लाइट्स होती हैं उनमें भी सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। एक और ऊर्जा जिसके बारे में पढ़ेंगे वह है पवन ऊर्जा। पवन ऊर्जा एक असमाप्य स्रोत है। पवन चक्कियों का उपयोग अनाजों को पीसने और जल निकालने के लिए चिरकाल से हमारे देश में चला आ रहा था। वर्तमान में पवन चक्कियों में तीव्र गति से चलती हवाएं पवन चक्की को घुमाती हैं, जो विद्युत उत्पादन करने के लिए जनरेटर से जुड़ी होती हैं। पवन farm Netherland, Germany, Denmark, UK, USA और स्पेन में पाए जाते हैं। अब बात करते हैं परमाणु ऊर्जा की। परमाणु ऊर्जा प्राकृतिक तौर से प्राप्त रेडियो सक्रिय पदार्थ जैसे यूरेनियम और थोरियम के परमाणुओं के केंद्रक में संग्रहित ऊर्जा से प्राप्त की जाती है। ये पदार्थ नाभिकीय रिएक्टरों में नाभिकीय विखंडन से गुजरते हैं। भारत में स्थित परमाणु ऊर्जा का केंद्र तमिलनाडु में कलपक्कम, महाराष्ट्र में तारापुर, राजस्थान में कोटा के निकट राणा प्रताप सागर और उत्तर प्रदेश में नरोरा और कर्नाटक में कैगा है। अगर भूतापीय ऊर्जा के बारे में जानना हो तो सामने दिए गए चित्र को देखिए। इसमें आपको दिखाया गया है भूतापीय ऊर्जा के बारे में।
ताप ऊर्जा जो पृथ्वी से प्राप्त की जाती है, भूतापीय ऊर्जा कहलाती है। पृथ्वी के अंदर गहराई बढ़ने के साथ तापमान में लगातार वृद्धि होती जाती है। कभी-कभी यह तापमान ऊर्जा भूसतह पर गर्म जल के झरनों के रूप में प्रकट हो सकती है। भारत में भूतापीय ऊर्जा के संयंत्र हिमाचल प्रदेश में मणिकरण और लद्दाख में पुगा घाटी में स्थित हैं। प्रिय बच्चों, ज्वारीय ऊर्जा समझते हैं कि ज्वारीय ऊर्जा क्या होती है। ज्वार से उत्पन्न ऊर्जा को ज्वारीय ऊर्जा कहते हैं। इस ऊर्जा का विदोहन समुद्र के संकरे मुहानों में बाँध के निर्माण से किया जाता है। सामने आपको ज्वारीय ऊर्जा का एक चित्र दिखाया गया है और आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार ज्वारों की ऊर्जा का उपयोग बाँध में स्थापित टरबाइन को घुमाने के लिए किया जाता है। भारत के कच्छ की खाड़ी में विशाल ज्वारीय मिल है। प्रिय बच्चों, इसी श्रृंखला में आइए समझते हैं बायोगैस के बारे में। बायोगैस ग्रामीण इलाकों में ऊर्जा का एक मुख्य स्रोत है। जैविक अपशिष्ट जैसे मृत पौधे और जंतुओं के अवशेष, पशुओं के गोबर, रसोई के अपशिष्ट को गैसीय ईंधन में बदला जा सकता है। इसे बायोगैस कहते हैं। जैविक अपशिष्ट बैक्टीरिया द्वारा बायोगैस संयंत्र में अपघटित होते हैं, जो कि अनिवार्य रूप में मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण है। बायोगैस खाना पकाने और विद्युत उत्पादन का सर्वोत्तम ईंधन है और इससे प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में जैव खाद का उत्पादन भी होता है। सामने जो आपको चित्र दिखाई दे रहा है वह एक बायोगैस संयंत्र का चित्र है। यह ऊर्जा सर्वव्यापी है, लेकिन इस ऊर्जा का विदोहन बहुत ही कठिन और खर्चीला है। प्यारे बच्चों, आइए इस अध्ययन के आधार पर कुछ प्रश्नों के उत्तर समझते हैं। सबसे पहले सही उत्तर को चिन्हित करेंगे। प्यारे बच्चों, सबसे पहला प्रश्न है, विश्व में उच्च कोटि के लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? आपके विकल्प हैं जापान, ब्राजील, भारत और चीन। आपका सही उत्तर है, सही विकल्प है ब्राजील।
दूसरा प्रश्न, पेट्रोलियम शब्द किस भाषा से लिया गया है? ग्रीक, लैटिन, अंग्रेजी या फ्रेंच? प्रिय बच्चों, पेट्रोलियम शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है। अगला प्रश्न, विश्व का पहला जल विद्युत उत्पन्न करने वाला देश कौन सा था? आपके विकल्प हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान, नॉर्वे या चीन। सही विकल्प है नॉर्वे। अगला प्रश्न, भारत में भूतापीय ऊर्जा का संयंत्र निम्न में से किस स्थान पर है? झारखंड और कर्नाटक, गुजरात व महाराष्ट्र, लद्दाख व हिमाचल प्रदेश, असम व छत्तीसगढ़। प्रिय बच्चों, इसका सही उत्तर है लद्दाख और हिमाचल प्रदेश।
तो प्रिय बच्चों, देखा आपने कि खनिज कैसे धरती से निकाले जाते हैं और किन-किन महाद्वीपों में कौन-कौन से खनिज पाए जाते हैं, ये भी आपने जाना। इसके साथ-साथ ऊर्जा के परंपरागत और गैर परंपरागत स्रोतों के बारे में भी आपने अच्छे से समझा। प्रिय बच्चों, अब आप अपने गृह कार्य के तौर पर ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो ऊर्जा के नवीन स्रोत हैं, जैसे सौर ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, इन सबसे पर्यावरण को क्या फ़ायदा होता है, अर्थात ये किस तरह हमारे लिए लाभकारी हैं। और मैं ये उम्मीद करूंगी कि आपको ये अध्याय बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। धन्यवाद।